इस वीडियो में आप सीखेंगे ग्राफ क्या होता है, कैसे होता है, किस तरह से बनाया जाता है और ग्राफ का मेजर्मेंट किस तरह से किया जाता है ग्राफ दो तरह के होते हैं, एक होता है लाइन ग्राफ और एक होता है बार ग्राफ इन दोनों ही ग्राफ को अगर आप डीटेल में जानना चाहते हैं तो इस वीडियो में अंतर तक बने रहे हैं स्वाधत है आप सभी का आपके अपने चैनल जैक सर में तो सबसे पहले आप मुझे ये बता दीजे कि आप की स्क्रीन पर जो डाइग्राम दिखाई दे रहे हैं जो चित्र दिखाई दे रहे हैं उनमें से कौन कौन ग्राफ है यानि कि ये ग्राफ है या फिर ये ग्राफ है या ये ग्राफ है आप इनमें से किसको कहेंगे कि ये ग् ग्राफ है या फिर आप सिर्फ इसे कहेंगे ये ग्राफ है अगर आप इसे कह रहे हैं कि ये ग्राफ है या अगर आप ये सोचते थे आज तक कि ये ग्राफ है तो आप बिल्कुल गलत सोचते थे क्योंकि ये ग्राफ नहीं है इसका इस्तमाल ग्राफ बनाने के लिए किया जाता है आपने कोई कौपी देखी होगी और किसी कौपी में इस तरह की लाइने बनी होती है उसे ग्राफ की कौपी कहा जाता है उसे ग्राफ की कौपी ही क्यूं कहा जाता है क्यूंकि ये ग्राफ है ये भी ग्राफ है और ये भी ग्रा इह तो भी आप graph कहेंगे इसको इसके अंदर बनाए ये तो भी आप graph कहेंगे लेकिन इसके अंदर कुछ बना नहीं है इसलिए आप इसे कुछ भी नहीं कहेंगे ये एक simple copy का एक page है ये डिकिन इसमें भारी-ख और बेडि-बेडि लाइनेशं बनी हुई है और इसे graph की copy ही इसलिए कहा जाता है क्योंकि इस copy का इस्तमाल सिर्फ और सिर्फ इस तरह के graph को बनाने के लिए ही किया जाता है इसमें आप mathematics का इस्तमाल नहीं कर सकते इसमें इंगलिस का कहा जाता है इसे ग्राफ नहीं कहा जाता है तो आप समझ गए होंगे बिल्कुल कि इसे ग्राफ की कॉपी क्यों कहा जाता है और यह ग्राफ नहीं है ग्राफ यह है यह है और यह है इनमें से कौन कौन से ग्राफ इनमें किसे कौन सा ग्राफ कहा जाता है यह जानने जी आप यहां पर एक ग्राफ है यह इसको कहा जाता है लाइन ग्राफ इन दोनों को कहा जाता है लाइन ग्राफ क्यूंकि इसमें लाइन द्वारा दिखाया गया है कोई भी डेटा जो है व भी चीज आप समझ गए अब graph में कुछ जयादा समझने के लिए नहीं होता है इसे आपको बराबर से आप लीजिए तो आपका diagram जो है यह जो graph है यह अच्छी तरह से बन जाता है clear बन जाता है इसमें सिर्फ नापने का रही एक main काम होता है तो नापते किस लिए हैं उसी को नापने के लिए आपसे गलती ना हो इसी लिए इस तरह की copy का इस्तमाल किया जाता है क्योंकि इसमें पहले से ही लाइने बनी होती हैं आप कुछ भी कही भी कर तो करेगा इसमें आसे महीं महीं बहुत से खालने देखें एक दो तीन चार पांच चैसा आठ नौट सब्सक्राइब होंगे अगर आप कपी में देखेंगे आप देखेंगे किसी भी कापी में दस तक खाने होंगे और दस खाने के बाद या इधर से जाए ग Pride सी अपने जाएगी टो वेह इसलिगे होता है क्योंकि आप खाली नापे अच्छी तरह से और कुछ उसका मतलब नहीं होता है आप इसको साधी कापी पर भी बनाना चाहें तो बना सकते हैं तो मान लिजे 10 लाइन के बाद एक मोटी लाइन जाती है फिर एक मोटी लाइन जाती है और आपको मानना है मान लिजे मैं एक एक ग्जामपल ले रहा हूँ एक कॉलेज का कोई कॉलेज है आपके एरिया में चार तरह के कॉलेज है चार स्कूल है उनका नाम है एक का A नाम है, एक का B, एक का C और एक का D नाम है और उन विध्यालियों में, उन कॉलेजों में, उन स्कूलों में विध्यारती होंगे यानि स्टुडेंट होंगे, तो उन स्टुडेंट्स की संख्या कितनी है उसको आप किस तरह से दिखाएंगे तो आप चाहें यहाँ पर दिखाईए या साधे पेच पर दिखाईए इसमें हम दिखाएंगे यहाँ पर बनातर तो यह गंदा हो जाएगा इसलिए हम आपको यहाँ पर दिखा रहे हैं एक साधे पेश पर, आप इसमें सिर्फ और सिर्फ इसलिए इसका इस्तमाल करते हैं क्यूंकि आपसे कोई गलती न हो, कोई स्केल से आप अगर नापना चाहें तो इस साधे पेश पर भी बना सकते हैं और इस पर बनाएंगे तो यहां पर मान लिया या फिर यहां पर हमने नहीं माना यहां पर पाँच खाने के बाद अम्हें लिग हम कहा मानेगे और हमने 10 खानों के बाद 7 मानेंगो लीवस्यकतो जैसे जरॲइत होगी यानि कि यहां पर में hen नूबर को Rखना होता है बस और कोई बात नहीं है यहां पर आगर हम سिंपल पेश पर बना रहे हैं तो अगर हमें यह मानना है तो हम तो ने मन के एहां मान दिया तो हम यहां धोड़ी мाने प्र सींपनीर हिए तो इस्थञा मार ले तो ऐसा बिल्कुल गलत होता है इस तरह से नहीं बनाना है आपको क्या करना है आपको बराबर डिस्टेंस रखनी है यानि कि अगर आपने यहां माना है कुछ भी दूरी पे आपने माना है यहां सुरू में 0 होता है सुरू में 0 होता है एक दम प्रारंभीक पॉइंट ह होता है starting point होता है इसलिए से 0 से दिखाते हैं आपने कुछ नंबर के बाद माना है कुछ डिस्टेंस के बाद माना है साधी कौफिम बना रहा है तो आप स्केल से नाप लीजे एक सेंटीमीटर देर सेंटीमीटर दो सेंटीमीटर कुछ भी तो जितनी भी दूरी पर आप अपन मान लेते उसके बाद एक कॉलेज में मान लीजे 10 विद्ध्यारती हैं एक में 11 विद्ध्यारती हैं एक में 17 विद्ध्यारती हैं और एक में 24 विद्ध्यारती हैं अब कौन से कॉलेज में हैं यह आपके question में दिया होगा या आपका teacher जो भी आपसे जिस तरह से बताया और 24 maximum किसी भी विध्याले में 24 maximum student है तो 24 maximum है तो हमें जो number मानना है इधर उसमें हमें क्या ध्यान रखना है कि maximum हमारा 24 number है उससे कुछ उपर तक हमें number मान लेना है या तो हम 25 तक मान ले या तो 30 तक मान ले ठीक है 30 तक या 40 तक कुछ भी मान ले मान लिए अगर हम 30 तक मान रहे हैं तो हम कैसे मानेंगे तो एक यहां मान ले रहे हैं एक यहां मान ले रहे हैं तो इसको मान लेंगे 10 यह 0 से यहां से यहां तक कि कितने डिस्टेंस से 10 का गयप है तो हम जो दूसरा पॉइंट मानेंगे वह भी 10 के दिस्टेंस पे मानेंगे तो 20 आना चाहिए यहां पर 15 पंद्रा नहीं आना चाहिए तो 25 तक चले जाथे यहां पिर हम 30 तक तब भी चले जाते वाण अगर आपके उपर है आप चाहे जिस तरह से मानिए तो हमने इस तरह से बना लिया उसके बाद तो तो साथ कहा पर आएगा अगर आपने इसमें बनाया होता तो आपको देखिए खाने दिखाई देड़ें चोटे चोटे खानों में आप इस पर कहां पर एक दो तीन इस तरह से गिल लेते लेकिन अगर आपने साधी कापी पर बनाया है तो कोई दिक्कत की बात नहीं है आप अंदाजा लगा लिजिए अंदाजे से या से नाप लिजिए कि इसमें एक, दो, उट, उट, इसे, या बताजने जाला है तो आप यह यहाँ पर दिखा देगे अब आप को ग्राफ इस तरह से बनाना है तो आप यहां पर इस तरह से लाएं मना दीजे यह बार ग्राफ बन जाएगा अगर आपको इस तरह से बन रहे हैं तो आप यहां पर ग्राफ ना बनाए यहां पर केवल एक प्वाइन दिखा देजिए उसके बद भी विध्याले में मान लिजे 13 तो त्यरा विद्धियार्ति कहाँ पे आएगा 10 और 15 के बीच में आएगा तो यहां पे तेरा आएगा दो पॉइंट के बाद 11 12 13 तो तेरा यहां पर आया हमने अंदाजय से मान लिया यहां तक गए स्केल से आप इस तरह से पॉइंट यहां पर लगाएंगे और बी के ऊपर जाएंगे यहां पर पॉइंट आ रहा है यह सारे आपको डॉट नहीं दिखाने सिर्फ आपको सम्झाने के लिए मैं दिखा रहा था तो आप अगर अगर लाइन ग्राफ के द्वारा दिखाना चाहरा है तो पॉइंट इस तरह से बना लिजिए और पॉइंट से को मिला दीजिए फिर सी विध्याले में माल लिजिए कितने विध्यारती है 19 विध्यारती है यह 20 विध्यारती है तो डिरेक्ट आप 20 पे ले जाए और सी वे कितने है 20 तो यहां पे 20 आ गया तो आप यह पॉइंट हटा दीजिए मैंने खाली आपको सम्झाने के लिए बनाया है और यह पॉइंट आप लगा कि इस पॉइंट से इस पॉइंट को मिला दीजिए तो यह लाइन ग्राफ बन रहा है और अगर आप बार ग्राफ बनाना चाहते तो बार ग्राफ भी बना लेते उसमें कोई दिक्कत नहीं है तो आप समझ गए डी में कितने है 24 तो हम 24 कहां पे आएगा 25 से पॉइंट नीचे जाकि यहां पे कहीं 24 आएगा यहां पे तो एक बनाएंगे तो इस तरह से बना सकते हैं और अगर रफली नहीं बना रहे हैं फेयर कॉपी में बना रहे हैं तो आप उसमें से बिल्कुल साफ सफाई से बनाएंगे तब आपका किलियर ग्राफ बन जाएगा और इस तरह की कापी में बनाएंगे तो लाइने आपकी पहले से ब क Kids ुल्टा बनेगा तो यह आपको दिमाग लगाना है आपको सोचना है कि आप सही तरह से किस्तरह से बना सकते हैं यहापको कहीं लिख कर नहीं दिया जाएगा कहीं बताया नहीं जाएगा कि आप ABCD यहां पर मानिए और इसको नीचे मानिए ऐसा आपको कहीं नहीं बताया जाएगा इतनी चीज आपको दिमाग से सोचनी है अपने माइंड से सोचनी है कि हम ABCD नीचे मान ले और नमबर यहां मान ले यह ऊपर नीचे होता रहेगा यहां पे हम college की जिगह मान सकते हैं कोई महला होता ABCD चार महले हैं महलों के नाम ABCD और इनमें जो लोग रहते हैं जो निवासी रहते हैं महले में एक में 5000-10-15000 कहीं कहीं हैं तो इस तरह से आप indicate कर देंगे मगर आपको indicate यहां पे 5000 यहां पे आप कुछ भी कर सकते हैं माल तो 3000 लिग देंगे तो यहां जीरो से लेकर आपने 3000 तक माना तो दूसरा जो पॉइंट आप मानेंगे वह 6000 मानेंगे फिन 9000 मानेंगे इस तरह से मतलब जो गयब आपको रखना है वह बराबर रखना है बस इस बात का ध्यान रखना है तो यहां पे भी आप समझ गए थे ग कर्मचालियों की जो संख्या होगी वो आप यहां पर दिखाएंगे employees की जो संख्या होगी उसे आप यहां पर दिखाएंगे मान लिजे कोई उत्पादन हो सकता है किसी भी company में तो किस तरह का उत्पादन होगा मान लिजे किसी company में fridge बन रही है एक साल में इतनी fridge बनी दू पर मानेंगे आपको जो समय दिया गया है चार सालों में ट्रकों का उत्पादन किसी कंपनी में हो रहा है एक साल में इतनी ट्रकों का उत्पादन हुआ सब इसका को वह तो कित를 Gill come website यहां मानेंगे समय और यहां पडिखा जेंड़ें तो क्या मानें हम समय मान लिए हैं 2005 ने दूसरा पॉइंट दिखने में हमें दिक्कत पॉरह रहे हैं तो यह प drifting आप दिख्ञा रहा पर दूरी पर लिख देंगे ताकि साफ सुथरा एकदम आ जाए तो यह आपको डिस्टेंस का ध्यान रखना है कि बराबर बराबर डिस्टेंस पर रखेंगे 2006 के बाद लिखेंगे 2007 तो 2007 के बाद आएगा 2008 तो इस तरह से हमने जो समय दिया है उसको हमने नीचे मान लिया और उत्पादन जो दिया है वो ऊपर हम यहां लिख देंगे मान लिजे 150 पीस का उत्पादन हुआ किसी साल 70 का उत्पादन हुआ किसी साल 80 का उत्पादन हुआ किसी साल 90 का उत्पादन ह है तो हम जो पहला पॉइंट मानेंगे वह हम 20 भी मान सकते हैं दस भी मान सकते हैं पांच भी मान सकते हैं तो अगर पांच मानेंगे तो नब्बे तक जानें बहुत टाइम लगेगा दस मानेंगे तो भी टाइम ज्यादा लगेगा 20 मानेंगे तो बहुत जल्दी भी पर आप दिखा देंगे तो आप 10 पीस यहाँ पर दिखा देंगे तो आप इस तरह उत्पादन हुआ यहां पर राएगा और 2007 में 60irmation, तो 70,60 के ओपर यहां बीश में आएगा यहां पर पर आप коммент तो यहां पर आजएगे तो आ आप इस तरह से लाइन के द्वारा दिखा दिए तो बार ग्राफ आपका बन जाएगा और 2007 में भी आप इसी तरह दिखा देंगे तो बार ग्राफ बनाना है तो आप इस तरह से कर सकते हैं लाइन ग्राफ बनाना है तो यहां पॉइंट बनाईए पॉइंट से पॉइंट को मि आज रखी जाती है आप स्केल से मान सकते हैं या फिर इस copy का इस्त्माल कर सकते हैं ग्राफ की copy का तो मैं अमेद करता हूँ आपको यह video पसंद आई वीडियो आपको कैसी लगी मुझे Borderidge मेर फिर हाजिर हूंगा किसी और वीडियो में जब तक के लिए आप बने रहें जैक सर के साथ